उस जंगल में तीन द्रखत एक साथ कुगे हुए थे और उन पर बहुत से पक्षी मिलकर रहा करते थे वो पक्षी बहुत फ्यार और मुहबबत से रहते और एक दूसरे का बहुत खयाल रखते जब भी कोई फंक्षन होता या किसी परिंदे का बच्चा अंडे से बाहर आता तो वो तमाम परिंदे मिलकर बहुत इंज्ड़ाय करते और खुशिया आपस में बांटे ऐसे उनकी जिंदगी बहुत हंसी खुशी गुजर रही थी और पिर उन टॉक्षियों में एक सुईटी चिडिया भी थी जिसकी शादी करीब भी थी तमाम परिंदे बहुत ज्यादा खुश थे और वो सुईटी चिडिया की शादी की तयारियां जोरो शोड़ से कर रहे थे तमाम परिंदे मिलकर पूरा जंगल सजा देते हैं और तमाम परिंदे बहुत खुशिया मना रहे थे उसी जंगल में उलूं के दो जोड़े रहा करते थे जो रात भर दाना ढूनते और दिन में सो जाया करते थे उन उलूओं को उन तमाम परिंदों की यूँ खुशियां मनाना जरा भी पसंदना था और उन्हें बहुत ज़्यादा उलजन थी शोर से अरे यार एक तो ये जो परिंदे हैं रोजाना ही कोई न कोई फंक्शन मनाते हैं और बहुत शोर करते हैं मुझे तो शोर बिल्कुल भी पसंदना ही हम पूरी रात दाना ढूंटे हैं और दिन में सोना होता है लेकिन ये पूरा दिन शोर करते हैं जिसकी वज़े से हम लोग ज़रा भी आराम नहीं कर पाते हमें कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा इनका जी उल्लू जी आप ठीक है रहे हैं कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा हां हां उल्लू भैया आप बिल्कुल ठीक है रहे हैं इन परिंदों की आए दिन कोई न कोई खुशी होती है हमें इनके लिए कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा हां हां उल्लू भैया आपके भ नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, कुछ ऐसा करना चाहिए, जिसे वो तंगा कर खुद ही जंगल छोड़के चले जाएं। अगली सبح तमाम परिंदों के घंसले गिरा देते हैं, और जल्दी से अपने घर चले जाते हैं। हाँ हाँ टूनी चिडिया ये तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो लेकिन ऐसा कौन कर सकता है जिसने हमारे गौंसनों को नीचे गिराया और पिर कालू कावा कहता है अरे हाँ मेरे जहन में आ रहा है हाँ सुनो पक्षियो ये गौंसने किसी और नहीं उल्वों के दो जोडों ने गिराये हैं तुम्हें तो पता है ना कि वो दिन भर सोते हैं और रात भर दाना ढूंटे हैं और हम लोग रात को सोते हैं और दिन में दाना ढूंटे हैं इसलिए उन्हें हमारा दिन में शोड करना बिल्कुल भी पसंद नहीं इसलिए गुस्से में आकर उन्हों ने हमारे गॉंसलों को नीचे गिरा डाला हाँ कवे भईया ये तो तुमने बिल्कुल सही कहा अच्छा तमाम पक्षियो अब हम आएंदा इस बात का खयार रखेंगे कि हम जादा शोर ना करें क्योंके उल्वों की नीच खराब होती है ठीक है ठीक है तो दे भईया और फिर ऐसे तमाम पक्षि कोशिश करते हैं कि वो उल्वों को तंग ना करें लेकिन उल्वों के दमाग में एक बात आ चुकी थी और वो उसे बार बार दोहराना चाते थे अगली शाम को तमाम परिंदे जब ठाखा कर सो जाते हैं तो उल्वों के दो जोड़े फिर से ऐसा ही करते हैं उनके नए बनाए हुए गौंसलों को दुबारा से नीचे गिरा देते हैं और अब उल्वों ने यही काम पकड़ लिया था जब भी परिंदे सो जाते वो उटते और दाना ढूनने जाने के लिए पहले वो तमाम पक्षियों के गौंसले गिराते और फिर आगे जाते और फिर तमाम पक्षि बितारे रोजाना सुबा नया गौंसला बनाते ऐसे ही वक्त गुजरता रहा और आखिरकार तमाम पक्षी बहुत तंग आजाते हैं उलूओं की इन हर्कतों से और आखिरकार वो एक दूसरे से कहते हैं पक्षी ओ सुनो अब बहुत हो चुका एक बार होता है या दो बार लेकिन उलूओं ने तो ये गेम ही बना ली है हमारे साथ हाला के हम इनकी नेंतना हराब हो इस बात का भी ख्यार रखते हैं लेकिन उन्हों ने तो हमारे गौंसलों को तोड़ना अपना फर्ज एहन समय लिया है अब हमें कुछ न कुछ ऐसा करना होगा जिसकी वज़ा से इन उलूओं को सबक मिले ताके वो दुबारा कभी हमारे गौंसलों को ना गिराप पाएं हाँ हाँ कौवे भईया आप पिल्कु ठीक है रहे हैं हमें कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा परना हम तो रोजाना बस यह गौंसले ही बनाते रहेंगे पता है न गौंसले बनाना कितना मुश्किल होता है और फिर वो तमाम परेंदे मिलकर बड़े से पत्थर के पास आते हैं पत्थर भईया पत्थर भईया हमारी मदद कीजिए उल्यों के दो जोड़े है ना उन्होंने हमारी जिन्दकी अजीरन कर रहती है आपको पता है ना कि वो रात भर दाना ढूंटे हैं और दिन भर सोते हैं और जंगल के बाकी तमाम परेंदे रात को सोते हैं और दिन में दाना ढूंटे हैं तो यही बात उल्यों को पसंद नहीं, हमारे शोर करने की वज़ज़ से उनकी नीन खराब होती थी, जब हमें पता चला तो हमने कोशिश की कि हम उन्हें ज्यादा तंग ना करें, लेकिन वो फिर भी हमारे घंसलों को रोजाना शाम को गिरा जाते हैं, जिसकी वज़ज़ से ह हम तमाम पक्षी बहुत परिशान हैं, आप बहुत अच्छे हैं, हमारी मदद कीजिए, आप ऐसा कीजिए कि उल्यों के जो गूफ़ा है ना उसका रस्ता बंद कर दीजिए, अच्छा अच्छा प्यारे पक्षी ओ, तुम्हें परिशान होनी की जरूरत नहीं, मैं तुम्ह हमारी मदद जरूर करूंगा, और फिर वो बड़ा सा बत्थर जल्दी से उल्यों का दर्वाजा जाकर बंद कर देता है, उल्यों के दो जोड़ों में से एक जोड़े ने अंडे भी दे रखे थे, और उनमें से बच्छे बाहर निकलाते हैं, अरे अब क्या होगा, हमारे ग जारा कर लेंगे और इतने दिनों में हम कोई ना कोई हल भी निकाल ही लेंगे, और फिर तमाम उलू मिलकर वो दाना खाते हैं, और ऐसे ही दो तीन दिन गुजर जाते हैं, आखिर कर वो दाना भी खतम हो जाता है, तमाम उलू बहुत परिशान थे कि अब क्या किया जाए, अगर बच्चों को दाना ना मिला तो ये मर जाएंगे और ऐसा ही होता है दो दिन और गुज़र जाते हैं और बच्चे वू की वज़ा से मर जाते हैं और फिर तोता और स्वीटी चिलिया पथर के पास जाते हैं और उससे कहते हैं पथर भया, आपका बहुत एहसान है हम पर, अब आप ऐसा कीजिए कि उलू की गूफ़ा का रस्ता खोल दीजिए, वरना वो अंदर ही मर जाएंगे ठीक है ठीक है दोति भया, मैं खोल देता हूँ रस्ता, और फिर वो पथर वहाँ से हट जाता है अरे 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 उलू जी दर्वाजा खोल गया है, हमारी गूफ़ा का रस्ता खोल गया है अच्छा, उलू जी मैं आपसे माफी चाहती हूँ लेकिन आपको एक बात पर गवर जरूर करना चाहिए आपको पता है हमने पक्षियों को कितना तंग किया है इसी वज़ा से हमारे बच्चे भी जुनिया से चले गए अब हम कभी भी उन पक्षियों को तंग नहीं करेंगे